Assalamu alaikum and good evening everyone. Welcome to Learn and Serve Academy, free platform for all JKSSB exams. जैसे कि आप सब को पता ही है कि Aptitude के classes हम आप लोगों को, Aptitude के जो वीडियो लेक्चर से हम आप लोगों को प्रोवेड करते हैं हमारी YouTube चैनल Learn and Serve Academy पे. और Aptitude में आज हमारा 16th lecture है और इसके बाद जो Aptitude का Part 1 है इसमें एक तो हमारा Mixture and Elegation बज़ता है और उसके बगएर Basic Algebra बचेगा बस से ही दो टॉपिक सब Aptitude के Part 1 में बच जाएगा यहां पर और इसको Complete करने के बाद हमारा फिर जो Reasoning में Part 1 में कुछ Topics रह गये हैं फिर हम इसको Complete करने की कोशिश करेंगे आज का जो हमारा Topic है वो Average पर है Average और यह हमारा Lecture No.16 है देखो इस Topic के Related में आप लोगों को यह हम पर बताना जाहूंगा कि इसमें जो बिलकुल एक Basic Formula है उसी पर हम Questions को सालो करने की कोशिश करेंगे क्योंकि हमें पता है कि जब भी Average का Topic था तो Simple Average पर एक Question आता है आप लोगों को कुछ यहां पर Tough देखने को नहीं मिलेगा बिलकुल Easy Question होगा क्योंकि आप लोगों को पता हिए कि कुछ Topics मैंसे मतलब कुछ Topics ऐसे होते हैं जिनमे Easy Questions आते हैं और Average एक ऐसा Topic है जिसमें आप लोगों को Easy Question एक्जाम में देख Topic में और यह एक स्ट्रेटीजी भी होनी चाहिए कि आप लोगों को यह पता होनी चाहिए कि कुछ Topics ऐसे हैं जिनमे Easy Questions बनेंगे कुछ Topics ऐसे हैं जिनमें Tough Questions बनेंगे तो आपको accordingly वैसे ही work करना है क्योंकि अगर आप हर एक Topic वैसे पढ़ोगे कि एक Tough Level का पर हर एक Topic की कोशिश करेंगे पहली बात आप लोगों को याद रखना है कि mathematically अगर आप लोगों को average को define करना होगा average mathematically किसके बराबर होता है sum of quantities उन quantities जिनका आप लोगों को average निकालना है उनका sum करना है divide by number of quantities ये quantities कितनी है divide करना है आप लोगों का average निकल के आएगा और इसी equation को अगर आप interpret करोगे तो आप लोगों को आएगा यहाँ पे अगर average को मैं A से represent करूँगा sum of quantities को S से और number of quantities को N से then A is S by N दूसरी formula क्या बनेगी A यहाँ से multiple होगा A into N is S और third हमारी क्या बन सकती है अब ये N यहाँ पे आए अब मैं A को इदर लेके divide करूँगा तो N हमारा क्या हैगा S by A N is S by A यानि कि यहाँ तो average is equal to sum of quantities divided by number of quantities या average into number of quantities is equal to sum of quantities या number of quantities is equal to sum of quantities divided by average तो यह आप लोगों को याद रखने होंगे यह formula इसी पर हम directly questions को solo करने की कोशिश करेंगे और एक चीज़ average को हम कभी कभी arithmetic mean भी कहते हैं यह point आप लोग याद रखना आप देखो कुछ और important points आप लोगों को जो average में याद रखने होंगे पहला ही point अगर आप लोगों का जो जिन quantities का अगर आप लोगों को average निकालना है वो quantities अगर same होंगे for example आप लोगों के पास 5 लड़के है और उनका weight दिया गया है और weight same है for example 50 kg पहले का weight भी दूसरे का weight 50, 3rd का भी 50, 4th का भी 50 और last वाले का भी 50 अगर आप लोगों से इस ऐसे पेटर में से average पूछा जाएगा तो आप लोगों को स्वालों नहीं करना है बिल्कि directly आप लोगों को बोलना है कि average भी 50 होगा जब if all the given quantities have the same value यहां पे हर एक quantity का value क्या था same तो इस case में जो average होगा that will be the value itself अगर आप अगर आप average formula से भी calculate करोगे मैंने क्या बोला था sum of quantities अब देखो जब sum करेंगे 50 plus 50 is 100, 150, 200, 250, 250, divided by number of quantities कितनी है 5, 500, 500, 0 यानि कि 50 आएगा यानि कि जब value same होगा तो average number itself होता है पहला point दूसरा point जो आप लोग याद रखोगे वो है कि अगर आप लोगों को average आप निकालना है कुछ quantities का जो same नहीं है for example आप लोग ऐसी weight आप लोगों का average निकालना है weight का 5 students का और weight कुछ ऐसे है students का 50, 49, 48, 47, 46 अगर आप लोगों को इन ये 5 weights दिये गए है students के और आप लोगों को इनका निकालना है तो आप लोगों को एक point पहली ही याद रखना है कि जो average आप लोगों का होगा इसमें सबसे बड़ी term कौनसी है 50 तो आप लोगों का जो average है वो that will be less than 50, average आप लोगों का क्या होगा, less than 50, average will be always less than 50, but will be, जो सबसे चोटी term कौनसी है 46, but will be always greater than 46 ये आप लोगों को ये point याद रखना है कि जिन quantities का आप लोगों का average निकालना है, उसमें जो सबसे बड़ी quantity होगी, average हमेशा उससे काम होगा और जब से, जो सबसे चोटी quantity होगी, average हमेशा उससे ज्यादा होगा, ये आप लोगों को यहाँ पर याद रखना है, अब इस पर क्या कहना है, अगर आप लोगों को question ऐसे आएगा exam में, आप लोगों को पूछा जाएगा कि average निकालो, quantities ऐसे दी होगी, 9, 8, 7, 2, 9, 8, 8, 1, 9, 8, 8, 5, 9, 9, 2, 3, आप लोगों को बहा जाएगा कि इन quantities का average बताओ, average क्या है, options होगे, ऐसे, for example, यह में, जो options है, मैं यह नहीं बोर रहा हूँ कि correct क्या है, incorrect क्या है, लेकिन मेरा कहने का मतलब क्या है, कि इसमें पहले आप देखो कि सबसे, सबसे बड़ी term कोन है, देखो, 9, 8, 7, 2, 9, 8, 1, 9, 8, 5, 9, 9, 2, 3, पहली बात कि जो भी 9, 9, 2, 3 से, 9, 9, 2, 3 से बड़ा जो option होगा, उसको आप neglect करोगे, वो option नहीं हो सकता है, क्यूंकि average हमेशा 9, 9, 2, 3 से काम होगा, पहली बात, और आप सबसे चोटी term क्या है, 9, 8, 9, 8, 7, 2 सबसे चोटी term है, यानि कि इस 7, 2 से कम अगर कोई option होगा, वो भी आपका answer नहीं हो सकता है, अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब simple में आप लोगों को याद रखना है कि, जो आप लोगों का average होगा, जो आप लोगों का average होगा, वो जो सबसे बड़ी term क्या है, 9, 9, 2, 3, average 9, 9, 2, 3 से कम होगा, हमेशा लेकिन सबसे चोड़ी term क्या है, 9, 8, 7, 2, average इससे ज्यादा होगा, यानि कि सबसे चोड़ी term और सबसे बड़ी term जो होगी, उनके दर्मियान average होगा, ना सबसे बड़ी term से ज्यादा average हो सकता है, और ना ही जो सबसे चोड़ी term है, उससे कम average हो सकता है, ये चीज़े possible नहीं ह यह बाद भी आप लोग याद रखोगे थर्ड पॉइंट आप लोग क्या याद रखोगे एवरेज के रिलेटिड के अगर इफ इच आप गिवन कॉंटिटी इस आपकोश्चन में वहां से ही दिया गया है तो वासे ही को आप लोगों को दिया गया है वहन 7 कर दोगाइज इनका इसे हो वो एक्जामपल टॉनिती थाटी 354 विरेज स् portrayed- एक quantity को हम plus 2 से बढ़ाएंगे यानि कि जो हमारा यानि कि जो हमारा 10 है 10 है वो 12 बनेगा जो 8 है वो 10 बनेगा जो 2 है वो 4 बनेगा और जो 20 है वो 22 बनेगा अगर आप लोग को अब बुचा जाएगा कि अब क्या average होगा आप लोग देखना कि पहला average क्या था 10 तो आप लोग बोलो कि वो भी 2 से बढ़के 12 हो जाएगा अब देखो यहां पर average कितना था 20 plus 2 plus 8 plus 10 quantity is कितनी है 4 20, 30, 38 to 40 divided by 4 that is 10 अब देखो यहां पर 12 plus 10 is 22 plus 4 is 26 plus 22 is 48, 48 divided by 4 is 12 short में अब यह वाला question तो वहां पर नहीं होगा वहां पर तो बड़ी-बड़ी terms होगी वहां पर ऐसे होगा 1, 9, 8, 7, 6 2, 5, 8, 1, 2 7, 6, 2, 9, 3 9, 9, 8, 7, 6 अगर ऐसे question आएगा कि यह 4 terms जो है इन 4 terms का average जो है वो X है आप question आप से पूछेगा कि हर एक term को हमने by 10 increase किया तो average क्या होगा आप लोग बोलोगे average भी 10 से increase होगा पहले average X था अब X plus 10 होगा यह point भी आप लोग average में याद रखोगे इसके बाद और एक point जो आप लोग को याद रखना है ऐसे ही कि अगर ऐसे हमारे पास terms है 10 है 8 है 2 है और 20 है और इनका जो average है वो क्या है हमें वो 4 है question में अब question आयेगा कि हर एक term को हम multiple करेंगे उस वाकित plus था अब multiple करेंगे for example 2 से तो आप लोग average को भी multiple करोगे 2 से अब देखो यहाँ पर 10 को जब multiple करोगे हमें 2 से 20 बनेगा 8 16 बनेगा 2 4 बनेगा और 20 40 बनेगा that means average हमारा 4 इंटो 2 फिर क्या बनेगा 8 बनना चाहे अब add चाक करो 40 44 50 60 80 80 डिवाइड बाइ 4 यहाँ पर आप फिर से यह चाक करो average यहाँ पर क्या आया था 10 8 में 4 आया था multiple जब 2 से करेंगे तो add बनेगा यहाँ पर हमारा term 10 20 20 8 20 16 2 20 4 22 20 40 अब देखो 40 50 60 70 76 80 80 डिवाइड बाइ 4 80 डिवाइड बाइ 4 4 20 20 8 4 0 20 तो यहाँ पर variation जो आई वो असल में हमारा variation जो आई हमें असल में यहाँ पर यह गालत हुआ था कि जो 10 8 2 और 20 है इसका average क्या होगा 20 30 38 प्लस 2 is 40 40 डिवाइड बाइ 4 average हमारा 10 होगा यानि कि average हमारा 10 है 10 है अब average को जब multiple करेंगे 2 से तो average हमारा क्या बनेगा 10 20 20 हमारा average बनेगा वही मैंने बोला था कि average को 2 से जब हर एक term को 2 से multiple हुआ जो हमारा average था वो भी किससे 2 से multiple होगा यहाँ पर हमने क्या लिया था इसका average यहाँ पर ठीक था चलो यह point भी हो गया इसी तरह से और एक point अगर आप लोगों का ऐसी होगा 10, 8, 2 और 20 और आप लोगों को पता है कि इसका average कितना है 20, 30, 38, 40 divided by 4 10 average है अब अगर हर एक term को हमने decrease किया by factor P for example 10 average will also decrease by factor P अब देखो अगर P है 1 1 से decrease किया 10 हमारा 9 बनेगा 8 हमारा 7 बनेगा 19 मनेगा then average हमारा 10 से 9 मनेगा आप चाक करो 19 plus 1 is 20 29, 30, 36 36 divided by 4 4 9s are 36 यह भी आप लोगों को याद रखना है तो यह चीज़े आप लोगों को किसमे average में आप लोगों को यह चीज़े याद रखनी है अब average में आप लोगों को और एक चीज़ पढ़ना होता है कि for example if the speed of an objective from a to b is x km per hour and from b to a is y km per hour then average speed during the whole journey is since यह हमने time, speed and distance में अच्छे से पढ़ा है कि अगर a to b x km होगा x km per hour होगा यादि कि distance d है और इसी सेम distance को फिर a to b x था x km per hour था फिर b to a y km per hour है अगर आप लोगों को every speed बोलना होगा आप लोगों को पता है पहले में speed x थी तो time t1 लगेगा दूसरे में speed y थी तो time t2 लगेगा और distance सेम है यह मैंने आप लोगों को अच्छे से बढ़ा है time speed distance में कि जब distance सेम होगी time different लगेगा या अगर distance different है और time सेम लगेगा क्या फार्मूला है तो इस case में आप लोगों को पता हिए कि average speed की फार्मूला क्या होती है twice x y divided by x plus y km per hour यह आप लोगों ने अच्छे से इससे पहले भी पढ़ा है और एक चीज जो आप लोगों को याद रखना है अगर हमारे पास n1 quantities है n1 quantities है for example हमारे पास n1 कुछ भी हो सकता है 5, 10, 15 quantities होगी है हमारे पास और इनका जो average है average है let वो x है और हमारे पास n2 quantities है अब और कुछ quantities है हमारे पास और उनका जो average है वो for example y है अगर आप लोगों से पूछा जाएगा कि n1 plus n2 quantities को हम मिलाएंगे और आप लोगों से पूछा जाएगा कि average क्या होगा इसके लिए formula है n1 into x plus n2 into y divided by n1 plus n2 यह आप लोगों को यह formula याद रखनी अब इसका क्या मतलब हुआ for example question ऐसे है 5 quantities है हमारे पास 5 quantities और हमारे पास और इनका average 10 है 5 quantities का average हमारे पास कितना है 10 और हमारे पास 10 quantities है जिनका average है let 5 अब आप लोगों को बोला जाएगा अगर हम इन 5 और 10 quantities को एक साथ लेंगे यादि कि आप हमारे पास 15 quantities है इनका average कितना होगा आप लोगों को क्या करना है इस 5 को multiple करना है 10 से 5 into 10 50 फिर 10 को 5 से 10 into 5 प्लस यहाँ पे 10 into 5 आप लोगों को यह रूल्स याद रखने होंगे आप देखो क्वेश्चन कैसे आ सकता है अवरेज पे क्वेश्चन आ सकता है अवरेज आप 5 consecutive even numbers is 50 हमारे पास 5 even numbers है लेकिन यह क्या है consecutive even numbers यानि कि अगर मैं 2 यहाँ पे ले लूँगा फिर हम उचे इसके बाद ही जो even आएगा इनकी 4 वो लेना है फिर 6 लेना है 8 लेना है 10 लेना है या अगर मैं for example 16 लोँगा फिर इसके बाद ही जो आएगा 18, 20, 22, 24 ऐसी consecutive मतलब यही एक even number के बाद जो दूसरा even number होगा what is the largest of these numbers question पूछ रहा है कि हमारे पास 5 even numbers consecutive even numbers है जिनका average 50 है आप लोग उसे पूछा जा रहा है कि इसमें से सबसे largest number कोन है अब देखो इसको कैसे मैं सब्सक्राइब करूँगा अगर मैं पहले even number को x लोगा मुझे पता ही नहीं है कि even number यह कौन से 5 even number से जिनका average 50 है मैं पहला even number x लोगा तो मुझे पता ही कि दूसरा क्या होगा फिर consecutive है यानि कि x plus 1 तो 8 होगा क्योंकि अगर x 10 है 10 plus 1 is 11 11 तो हमारा odd है यह पता ही है हमें इसका मतलब क्या हो अगर पहला x है दूसरा फिर क्या है x plus 2 फिर तीसरा क्या होगा x plus 4 फिर x plus 6 और last वाला क्या होगा x plus 8 अब आप लोग को क्या करना है average आप लोग को average देखना है average कैसे करते हैं हम add करते हैं quantities को यानि x plus x plus 2 पहली x है दूसरा x plus 2 फिर x plus 4 है plus x plus 6 है plus x plus 8 है divide by x plus 8 है divide by total quantities कितनी है हमें पता ही है कि यह 5 quantities है 1, 2, 3, 4, 5, 5 अब average निकालना है अब देखो x कितने है 1, 2, 3, 4, 5 जब x को 5 भर add करेंगे तो 5 x फिर क्या बज़ता है 2 plus 4 is 6 6 plus 6 is 12 12 plus 8 is 20 divide by 5 और question वहां से ही बता रहा है कि इनका average वो 50 है इसका मतलब क्या हुआ 5 x plus 20 5 x plus 20 को ऐसी इस 5 को यहां से multiple करेंगे 50 into 5 is 250 अब देखो यहां पर 5 x जो यहां पर plus 20 है उदर जाके minus बनेगा यानि कि 250 minus 20 अब देखो 5 x 250 minus 20 is 230 इसके बाद अगर x को मैं ऐसी ही रखोंगा तो 5 यहां से डिवाइड होगा 230 डिवाइड पर 5 5 1 0 5 4 0 23 यहां पर 30 बनेगा 5 6 0 30 यानि कि x 40 सी किस है और question में बोर रहा है कि सबसे largest हमें पता ही है कि सबसे largest कौन होगा x सबसे largest नहीं होगा बलकि x plus 8 सबसे largest नहीं होगा यानि कि x plus 8 सबसे largest होगा x 46 किस है 46 plus 8 is 54 that means 54 हमारा largest नहीं होगा तो इस पैटर रंग के questions आप लोग को exam में देखने को मिल सकते है अब देखो यहां पर question number 2 है every weight of a class of 35 students is 47.5 kg एक class में total 35 students है और उनके weight का अगर हम average लेंगे तो 47.5 kg आता है इसके बाद question बता रहा है कि if the weight of the teacher is included अभी तक हम लोग उने शिर्फ students का weight लिया था आप अगर हम teacher को भी include करेंगे जो average weight बनता है जो average weight है वो 500 gram से increase होता है what is the weight of teacher आप लोगों को weight of teacher बताना है देखो अगर हम बराबर formula से जाएंगे कि हमें पता है कि average किसके बराबर होता है sum divided by number अब देखो average question में उदर सी बो रहा है कि average 47.5 है 47.5 यानि कि इसमें 47 kg है और जो 0.5 है ये 500 gram है ये आप लोगों को decimal में उन्हें आरेडी बोला था कि ये चीज़ आप लोगों को पढ़ना है कि एक किलो ग्राम में कितने ग्राम होते है एक ग्राम में कितने मिली ग्राम होते है ये मैंने आप लोगों को उसी time ये चीज़ बताई थी अगर आप यहां पे देखो कि 47 हमारा kg है 0.5 मतलब half kg that is 500 gram है अब average 47.5 है is equal to sum कितना है sum हमें नहीं पता है कि sum of 35 students कितना है sum of weight of 35 students कितना है ये में नहीं पता है और number of students कितने है 35 तो यहां पे हमें क्या पता लग सकता है यहां पे हमें sum पता लग सकता है क्योंकि इस 35 को यहां पे हम multiple करेंगे यानि कि 47.5 into 35 is equal to sum sum क्या? sum of weights sum of weights और वो किसके बराबर आएगा इसको अगर आप solo करोगे 47.5 into 35 that is 162.5 162.5 यह हमारा क्या आया? केज यह वेट किनका? sum of weight of 35 students का weight हमारा कितना है? 162.5 आप question पूछ रहा है कि अगर आप क्या करोगे? आप अगर आप teacher को भी यह करोगे include average 500 gram से increase हो रहा है पहले था 47.5 average आप 500 gram मतलब 0.5 से increase हो रहा है क्योंकि 500 gram को अगर kg से kg convert करना होगा इसको 1000 से divide करना होता है 2020 cancer 510, 520, 1 divided by 2 is 0.5 यानि कि 47.5 को add होगा आप 0.5 वो कितना बनेगा? 48 आप इसका question क्या मतलब है? आप जो weight है हमारा average है हमारा वो 48 है 48 फिर 48 फार्मूला क्या होती है? हमें पता ही कि फार्मूला होती है average is equal to sum divided by number आप average हमारा 48 बना ठीक है यहां तक divide by number आप कितने है? अभी तक 35 students ते लेकिन आप teacher भी add हुआ यानि कि plus 1 हुआ तो 36 और उपर क्या लिखना है? अब weight of 36 यह जो 36 हमारे पर टोटल है एक तो 35 students और एक teacher इनका weight हमें teacher का weight पता नहीं है लेकिन हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो हमें उपर लिखना है weight of weight of 36 जो हमें उपर लिखना है इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ 48 को ऐसी ही रखूँगा divide by नीचे 36 भी ऐसी ही रखूँगा weight जो होगा of 35 students एक तो 35 students का weight एक तो 35 students का weight plus 35 students का weight plus teacher का weight teacher का weight अब देखो यहां पर 48 यह 36 जहां से multiple होगा into 36 is equal to weight of 35 students वो हम लोग ने already calculate किया है 162.5 kg 162.5 kg और plus हमारा क्या है teacher का weight teacher का weight अब देखो teacher का weight calculate करने के लिए यहां से plus है तो यहां जाके क्या बनेगा minus हमें पता है पहले हम 48 into 36 करेंगे वो आता है 1728 और आप यह जो equality में इदर plus है 162.5 kg क्योंकि हमें teacher's weight हमें पता ही कि teacher's weight के साथ यह भी इदर है तो इसको हम इदर ले जाएंगे यहां पर plus है तो वहां जाके minus बनेगा is equal to teacher's weight अब अगर आप teacher's weight करोगे 1728 minus 162.5 आप लोगों का निकल के आएगा 65.5 यहनि कि teacher का weight कितना था 65.5 kg तो यह चीज़ आप लोगों को देखनी होगी इसी तरह से और एक question question number 4 है in a certain week a man worked 11 hours at one job earning रुपीज 3600 एक हफते एक आदमी ने 11 गंटे काम किया और रुपीज 3600 कमाया and 9 hours at other job और फिर दूसरे हफ and 9 hours at other job और इसी हफते और एक जाब भी इस ने किया part time job और एक किया वहां पे 9 गंटे काम किया और रुपीज 1800 और वहां पे कितना कमाया रुपीज 1800 वाट वाइर हिस average hour re-earning फार्दे भी अगर हम एक एक गंटे के हिसाब से देखेंगे तो इसने कितना कमाया इसके लिए short में क्या देखना है पहले total कमाया कितना एक तो 3600 कमाया और कितना कमाया और 1800 कमाया 36 plus 1800 is रुपीज 54 टोटल इसने कमाया और कितने गंटे काम किया एक तो पहले 11 गंटे एक जगा काम किया दूसरी जगा 9 गंटे काम किया यानि कि 20 आवर काम किया तो अगर आप लोग उसे पूछा जाएगा कि आवरेज आवर्डी अर्निंग कितनी होगी इसकी आप लोग बोलो कि टोटल कितना कमाया 54,000 कितने गंटे काम किया 20 that means रुपीज 270 अगर आप इसको सालो करोगे तो रुपीज 270 आवरेज में रुपीज 270 कमाया ऐसे easy easy questions आप लोग को exam में देखने को मिल सकते है और यह promise है मेरा आप लोग के साथ कि जो average पे question होगा बिल्कुल easy जो आपने question number two example की उसी pattern का question आप लोग को exam में आ सकता है फिर से आप लोग से request है कि अगर आप इस channel पे नए हो तो channel को subscribe कीजेगा अपने दोस्तों के साथ share कीजेगा और अपने views हमारे साथ आप comment box में share कर सकते हो thank you